हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, very warm welcome to cook with Lin. आज हम बनाने जा रहे हैं palak paneer matar. ये खाने के लिए बहुत ही मज़े का है। यहाँ पे हमने एक पॉट में हमने पानी लिया है, तकरीबन आधा लीटर है। इसे हमने अच्छे से बॉईल आने देना है। इसे बॉईल आ चुका है। अब हम इसमें चार बंचेस हमने पालक के लिए इसे हमने अच्छे से वॉश किया है, इसे हमने अच्छे से साफ़ भी किया है और इसे हमने इस बॉईल पानी में ऐड करेंगे। हमने इसकी कवर लीड बंद करनी है और इसे हमने तकरीबन दो मिनट तक बॉईल आने देना है। यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे एक बाउल लिया है, उसमें ठंडा पानी हमने ऐड किया है और उसमें हमने ये पालक ऐड करनी है और इसे ठंडे होने देना है। हमने यहाँ पे हरे मटर लिए हैं, तकरीबन 50 ग्राम है। यह फ्रेश हरे मटर है। हमने इसे दो से तीन मिनट बॉईल करना है। दो से तीन मिनट बॉईल आने के बाद में हमने इसे डिश आउट करना है। जो हमने पालक ठंडे होने रखी थी उसे हम मिक्सी जार में ऐड करेंगे और इसे हम इसका एक पेस्ट बनाएंगे। बहुत फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, दड़ा दड़ा सा ही बनाना है। यहाँ पे हमने कढ़ाई ली है, उसमें हमने तकरीबन एक टेबलस्पून हमने ऑयल ऐड किया है और एक टेबलस्पून हम इसमें बटर ऐड करेंगे। यहाँ पे हमने तकरीबन 200 ग्राम paneer लिया है। इस paneer में हम थोड़े से इसे हम तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे आधा टीस्पून हल्दी, आधा teaspoon Kashmiri red chilli powder ली है, आधा टीस्पून ज़ीरा पाउडर लिया है और आधा टीस्पून हमने धनिया लिया है। अब हमने इसे अच्छे से भूनना है हाई फ्लेम पे तकरीबन दो से तीन मिनट तक। यहाँ पे फ्राई हो चुका है, हम इसे डिश आउट करेंगे। सेम पैन में हमने दो टेबलस्पून भर के हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है। अगर आपको मस्टर्ड ऑयल पसंद नहीं है तो आपको जो भी ऑयल पसंद है आप उसे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे हमने तीन ऑनियन लिए हैं, इसे हमने इस तरह से चॉप किया है, ना मोटे ना छोटे, मीडियम साइज़ के हमने कट करने हैं। इसे भी हमने हाई फ्लेम पे हमने इसे भूनना है। यहाँ पे हमने अदरक लिया है एक टेबलस्पून और लहसुन लिया है हमने तकरीबन दो टेबलस्पून। हमने अदरक और लहसुन को हमने पेस्ट नहीं लेना है, हमने इसे कट करके लेना है, फाइन चॉप करने हैं हमने इस तरह से, तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पे हमने दो लाल मिर्च ली है सूखी वाली, इसे भी हमने इसमें भूनना है। यहाँ पे हमने बेसन लिया है तकरीबन एक टीस्पून। ये इसे बहुत अच्छा टेस्ट देगा और हमारा जो वेजिटेबल है वो बहुत ही मज़े का बनेगा। इसे हमने अच्छे से भुनना है, जब तक इसमें का कच्चापन नहीं जाता है बेसन का, तब तक हमने इसे भुनना है।
ये अच्छे से भुनने के बाद में हम इसमें ऐड करेंगे तकरीबन दो टमाटर। इसे हमने स्किन इसका ऊपर का पील किया है, इसके अंदर से हमने इसकी जो बीज होते हैं उसे भी हमने निकाले हैं। अब हमने इसे भी इसमें अच्छे से भूनना है। ये देखिए इस तरह से। इसमें हमने तकरीबन एक टीस्पून हमने नमक ऐड किया है। इसे भी हम अच्छे से भुनेंगे ताकि नमक ऐड करने से टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाते हैं। कवर लीड करके हम इसे टमाटर गलने तक हम इसे कुक करेंगे। अब हम इसमें एक टेबलस्पून कसूरी मेथी, एक टीस्पून हमने ज़ीरा पाउडर लिया है, एक टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून गरम मसाला और coriander powder लिया है हमने, यानी कि धनिया पाउडर एक टेबलस्पून लिया है। इसे भी हम अच्छे से भूनेंगे। मसाले हमने लो फ्लेम पे भूनने हैं, गैस की फ्लेम लो होनी चाहिए। इसे हम अच्छे से भूनने के बाद में ये देखिए हम इसमें पालक जो हमने पीसी रखी थी उसे हम इसमें ऐड करेंगे और इसे भी हम इसमें से अच्छे से भुनेंगे। कवर लीड करके हमने पूरा कवर लीड नहीं करना है, आधा ही करना है और इसे हमने बॉईल आने देना है। ये देखिए यहाँ पे बॉईल आ चुका है। ऑयल भी देखिए आप साइडों में से निकल रहा है, इसका मतलब हमारा पालक अच्छे से कुक हो चुका है, हमारे सारे मसाले अच्छे से कुक हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून भर के फ्रेश क्रीम। इसे भी हम इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेश क्रीम डालने से ग्रेवी बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगती है। जो हमने मटर बॉईल करके रखे थे उसे भी हम इसमें ऐड करेंगे। paneer भी हम इसमें ऐड करेंगे।
हमने यहाँ पे धनिया डाला है, ये और भी अच्छा टेस्ट देता है। आप ज़रूर धनिया भी डालिए। अब सारे मसालों को हम एक साथ में मिक्स करके इसे हम दो मिनट पकाएंगे। यहाँ पे हमने एक पैन लिया है तड़के के लिए, उसमें हम दो टेबलस्पून भर के हम ऑयल कर ऐड करेंगे। एक टीस्पून हमने ज़ीरा लिया है, दो टीस्पून हमने यहाँ पे तिल के लिए है। इसे हम अच्छे से भूनेंगे। लो फ्लेम पे हमने भूनना है, इसे जलने नहीं देना है। यहाँ पे हमने लहसुन लिए है तकरीबन चार से पाँच, इसे हमने इसे इस तरह से चॉप किया है छोटे-छोटे पीसेसों में। इसे भी हम अच्छे से भूनेंगे। यहाँ पे हमने दो हरी मिर्च लिए हैं, आप देख सकते हैं ये अचार की हरी मिर्चें हैं, ये अच्छा सा फ्लेवर देती है। अगर आपके पास में अचार की हरी मिर्च नहीं तो आप जो नॉर्मल घर में होती है उससे भी आप तड़का लगा सकते हैं। और यहाँ पे हमने दो सूखी लाल मिर्च ली है, इसे भी हम इसे फ्राई करेंगे अच्छे से। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा तड़का। थोड़ा सा तड़का मैं रखूँगी गार्निशिंग के लिए। आप इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए हमारा palak paneer matar रेडी हो चुका है। अगर आपको चाहिए तो आप इसमें थोड़ा बटर भी ऐड कर सकते हैं गार्निशिंग के लिए। ये देखिए हमारा palak paneer रेडी हो चुका है। Well guys, thanks for watching.